भाई सच बता रहा हूँ, जिस तरीके से jawan फिल्म के ग्लिम्स हम लोगों के सामने आते जा रहे हैं, इस फिल्म के रिगार्डिंग हमारी एक्साइटमेंट और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है। और आज के दिन जो trailer release हुआ है वो परफेक्टली गूज़बम्प पे गूज़बम्प देता ही जा रहा है। और शायद भाई कई कई जगहों पर तो ऐसा भी लग रहा है कि ये फिल्म बॉलीवुड के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है। फिर इस trailer की शुरुआत होती है और SRK voice over करते हैं कि एक राजा था और धीरे धीरे कर कर वो सारी जंग हारता गया। फिर ये प्लेन ऊपर से लेकर नीचे तक उड़ता है और हमको SRK एक पानी में तैरते हुए नजर आते हैं। तो यार इस चीज में आपने एक चीज बहुत बुरे तरीके से मिस कर दी है। जब दोस्तों jawan का प्रीव्यू लॉन्च किया गया था तो हमको इसी तरीके का कुछ पहाड़ी एरिया बताया गया था जहां पर कि लोगों पर जुल्म होता हुआ भी हमको इस trailer में दिखा हुआ था। उसके थोड़ी देर बाद ही हमको खून में सने हुए कुछ हाथ भी दिखाई देते हैं, जो कि ये इंडिकेट करता है कि उस जगह पर किस लेवल का वायलेंस हो रहा है। वहीं दोस्तों इस छोटे से सीन में हमको एक लड़का भी दिखाई देता है जो कि सिमिलरली उस प्रीव्यू में जिस तरीके के लोग हमको दिखाई दिए थे सेम वैसा ही दिख रहा है। कुछ ही देर बाद हमको SRK का वही लेजेंडरी लुक बताया जाता है जो कि हमको पहले कई बार बता चुके हैं। पूरे शरीर पर पट्टियां बंधी हुई हैं और jawan का दोस्तों आपको वो प्रीव्यू तो याद ही होगा, यहाँ पर कि हमने इन्हीं पट्टियों में SRK को लड़ते हुए भी देखा हुआ था। यहाँ पर दोस्तों ऐसा हो सकता है कि SRK इस जंग को भी हार गए हों, जैसा कि हमने प्रीवियस वॉइस ओवर में भी हमने सुन चुके हैं, और अब इस जगह पर वो हील हो रहे हैं। अब हमको एक News Reporter कुछ ऐसा कहते हुए नजर आती है कि मुंबई में हुए इस हाईजैक ने पूरे देश में सनसनी मचाकर रख दी है। और यहीं पर दोस्तों इस छोटे से सीन में हमको यहाँ पर एक अस्पताल का पोस्टर निकलता हुआ नजर आता है। यहाँ पर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि इस पोस्टर को इसलिए निकाला जा रहा हो ताकि पुलिस इस जगह अपना कंट्रोल रूम बना सके। वहीं दोस्तों trailer थोड़ा आगे बढ़ता है और हमको हाईजैक के दोस्तों कुछ सीन्स बताए जाते हैं जो कि हमको इसके प्रीव्यू में पहले ही बताए जा चुके हैं। और इस हाईजैक को ध्यान में रखते हुए मुझे तो एक ही तरीके की महक आ रही कि यहाँ पर ये जो थीम होने वाला है वो Money Heist की तरह ही होने वाला है। यहाँ पर कई एंटी हीरोज होने वाले हैं जो कि समाज को सुधारने के लिए इस हाईजैक को करने वाले हैं। इसके बदले वो शायद कुछ अच्छे काम सरकार से करवाना चाहते हो। ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को अपने काम निकलवाने के लिए डरा रहे हैं। वहीं दोस्तों इन सब में एक डिटेल मुझे और दिखाई देती है, जब दोस्तों हमको एक जगह का सीन बताया जाता है जो कि कुछ Call Center सा दिखाई दे रहा है। उस जगह पर हमको कई मॉनिटर्स भी दिखाई देते हैं और कई मॉनिटर्स में हमको सिमिलर सी फुटेज दिखाई देती है। उसके लगभग एक या दो फ्रेम बाद हमको एक वॉकी टॉकी दिखाई देता है जिसके आजू बाजू हमको वही सिमिलर स्क्रीन्स भी दिखाई देती हैं। और इन दोनों सीन्स को मर्ज किया जाए तो हमको ये चीज तो पता चल जाती है कि ये दोनों सीन्स एक ही जगह के हैं। यहाँ पर कि मेरा ये कहना है कि ये पुलिस कंट्रोल रूम के सीन्स हो सकते हैं। वहीं इसके बाद trailer थोड़ा आगे बढ़ता है और शायद दोस्तों आपने इस जगह पर एक डिटेल मिस कर दी होगी कि इस बार trailer का शेड बिल्कुल चेंज हो जाता है। इस जगह पर हमको ये भी पता चलता है कि इन लोगों ने ट्रेन जरूर हाईजेक की है, लेकिन ये लोग किसी का भी गलत नहीं चाहते। और ये बात तब कंफर्म होती है जब सुनील ग्रोवर कहते हैं कि लोग उसके फैन बने पड़े।
सब उसके फैन बने पड़े हैं मैम।
इसका मतलब SRK एक ऐसा कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं जो कि जनता के हित में हो, मतलब कि एक ऐसा कदम उठाने वाले हैं जिससे कि ज्यादातर लोग उनके पक्ष में ही बात करें। साथ ही में जिस बदलाव की वो लोग बात कर रहे हो उसे जनता तहे दिल से सपोर्ट करना चाह रही हो, तभी इतने सारे लोग एकजुट हो गए हैं ताकि वो jawan को सपोर्ट कर सके। अगर हमको पुलिस की कॉस्ट्यूम में SRK again दिखाई देते हैं, जो कि हमको एक ऐसी जगह पर दिखाई देते हैं जो कि शायद ऐसा हो सकता है कि ये पुलिस स्टेशन ही हो। यहाँ पर दोस्तों इस सीन से रिलेटेड मेरी एक फैन थ्योरी और है। यहाँ पर दोस्तों शायद आपने ध्यान से नहीं देखा, आजू बाजू के लोग आपको थोड़े ब्लाइंड नजर नहीं आते। वहीं एडिशनली दोस्तों मैं आपसे इतना भी कहना चाहूंगा कि जैसा आपको दिख रहा है वैसा एक्चुअल में कुछ है नहीं। SRK यहाँ पर पुलिसमैन का रोल नहीं करने वाले, वो यहाँ पर इस जगह पर भेस बदल कर पहुंचे हुए हैं ताकि आने वाले समय में वो यहाँ पर अपना एक अड्डा बना सके, ताकि वो पुलिस से 1-to-1 talk कर सके। अब वहीं कई छोटे छोटे सीन्स हमको यहाँ पर निकलते हुए दिखाई देते हैं जिनका कि कोई खास मीनिंग नहीं बनता, लेकिन कुछ ही देर बाद हमको एक सीन और दिखाई देता है जहाँ पर कि हमको SRK के सारे अवतार दिखाई देने वाले हैं। पहला अवतार दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा जहाँ पर कि SRK की जो दाढ़ी है वो बड़ी होने वाली है। और यहाँ पर इस अवतार से रिलेटेड मेरी यहाँ पर एक ही फैन थ्योरी है कि SRK का जो मेन कैरेक्टर होने वाला है उसके ये फादर हो, और trailer की एंड में मैं आपको इस चीज को प्रूव भी करके बताऊंगा। अब चलिए यहाँ पर दोस्तों सीन थोड़ा आगे बढ़ता है और हमको कई लड़कियां उसी प्लान में सहयोग देती हुई नजर आती हैं। शायद इस जगह के पैरामीटर्स लिए जा रहे हों इन लड़कियों द्वारा। वहीं कुछ ही देर बाद हमको Priyamani उसी ट्रेन में दिखाई देती हैं जिसको कि SRK कुछ ही देर बाद हाईजैक करने वाले। नो डाउट ये प्लान का एक पार्ट ही होने वाला। अब यहाँ पर दोस्तों हमको Nayanthara कुछ ऐसा बोलती हुई नजर आती है कि वही 6 लड़कियां, शायद दोस्तों ये वही 6 लड़कियां हैं जो कि SRK के साथ काम कर रही हैं, इस पूरे प्लान को अंजाम देने में बहुत बड़ा रोल अदा करने वाली है। जैसा कि दोस्तों हमको प्रीव्यू में भी बताया गया था कि हमको Priyamani के साथ 6 लड़कियां और दिखाई देती हैं, शायद ये वही 6 लड़कियां। वहीं उसके थोड़ी देर बाद हमको एक डिटेल और दिखाई देती है यहाँ पर कि SRK उस पुलिस ऑफिसर की बेटी से भी मिलने वाले हैं। मतलब Money Heist के प्रोफेसर की तरह ही बहुत हद तक स्टोरी लाइन मुझे दिखती है। यहाँ पर कि आपको शायद याद होगा कि यहाँ पर रकेल की बेटी पौला के साथ भी प्रोफेसर ने कुछ ऐसे ही रिलेशन डेवलप किए हुए थे। बाकी इस बारे में दोस्तों आपका क्या कहना है नीचे जाके कमेंट में बताना बिल्कुल भी मत भूल। लेकिन इसके बाद भी दोस्तों मुझे एक चीज समझ में नहीं आती कि यहाँ पर दीपिका पादुकोण का इस सब में क्या रोल होने वाला है। अगर आपको पता है तो नीचे जाके कमेंट में बताइए। कुछ ही फ्रेम्स बाद हमको ट्रेन का वही सीन बताया जाता है यहाँ पर कि SRK ने किसी को बंदी भी बना लिया। शायद दोस्तों ये एक पुलिस ऑफिसर हो सकता है जो कि शायद उसी समय उस मेट्रो ट्रेन में ट्रेवल कर रहा हो और इसने कुछ होशियारी बताने की कोशिश की हो और इसको बंदी बना लिया गया। वही SRK की कुछ न्यूज चल रही है और हमको उसके थोड़े ही नीचे एक हेडलाइन भी दिखाई देती है, क्या इस बार कुछ और बदलाव लाएंगे हमारे रॉबिन हुड? अगेन वही Money Heist के प्रोफेसर वाला एंगल। वहीं यार SRK हमको उस जेल वाले सीन में दिखाई देते हैं जहां पर कि उन्होंने अपना पूरा सेटअप बिछा लिया है और उन्हीं 6 लड़कियों में से एक लड़की उनकी कुछ रिकॉर्डिंग कर रही है। और कुछ ही देर पहले हमको SRK police की जर्सी में इस जगह पर एंटर करते हुए दिखाई दिए थे। यहाँ पर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि उस पुलिस की यूनिफॉर्म में वो घुसे हुए हो ताकि वो यहाँ पर अपना सेटअप बना सके, क्योंकि इस जगह से सिक्योर उन्हें कुछ नजर ही ना आया। वहीं कुछ ही देर बाद हमको SRK का एक और अवतार से इंट्रोड्यूस किया जाता है यहाँ पर कि हमको वो एक आर्मी ऑफिसर के भेस में नजर आते हैं। ये जो दोस्तों एक छोटा सा सीन है वो इस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि SRK अपनी कुछ पास्ट में हुई चीजों का बदला लेना चाहते हैं। साथ ही में दोस्तों इस हमले के दौरान हमने कई लोगों को मरते हुए भी देखा, कई लोगों पर जुल्म होते हुए भी देखा। यहाँ पर दोस्तों इसी एक छोटे से सीन में हमको Priyamani भी दिखाई देती है और इन 6 लड़कियों में से एक लड़की Priyamani होने वाली है और उनका एम भी इसी तरीके का होने वाला है कि उनके साथ भी कुछ गलत हुआ है। उसके कुछ ही फ्रेम्स बाद हमको वही सीन दिखाई देता है जहाँ पर कि सेम टोन हमको दिखाई देती है। वहीं कुछ ही फ्रेम्स बाद हमको एक सीन दिखाई देता है जिसमें कि Priyamani अभी जमीन पर लेटी हुई थी और वही टोन हमको दोबारा दिखाई देती है। और होना हो दोस्तों ये जो आदमी है जिसने कि Priyamani को पीछे की ओर फेंका हुआ है, मुझे Vijay Sethupathi ऐसा लग रहा है, SRK तो बिल्कुल नहीं। और इसी हमले के चलते हुए कई लोगों ने सुसाइड भी कर लिया। यहाँ पर कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि कुछ लोग लटक रहे हैं पेड़ से। अब यहाँ पर ये चीज तो बिल्कुल ही क्लियर है कि यहाँ पर ये जो लड़ाई हो रही है वो Vijay Sethupathi के खिलाफ हो रही है। यहाँ पर कि वो पूरे देश में चौथे नंबर पर सबसे बड़े गन डीलर्स में से एक है। शायद दोस्तों यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर इसी गन डीलर ने किसी देश या ऑर्गेनाइजेशन को गन सप्लाई की हो और उन्हीं गन से इसी गाँव के लोगों को मार दिया गया, जैसा कि हम इस सीन में भी देख सकते हैं। अब Vijay Sethupathi के रूप में हमको जो गन डीलर दिखाई देता है उनका पास्ट इन 6 लड़कियों से कनेक्टेड है, हमको ये भी trailer में बता दिया जाता है। और आखिरकार वो 6 लड़कियां कौन हैं, इन सब का भी हमको पता चल जाता है। What a crazy detail यार। यहाँ पर दोस्तों trailer का सबसे ज्यादा इंटेंस मोमेंट आता है। यहाँ पर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि SRK का जो मेन रोल हो उसमें बाप और बेटे का एंगल क्रिएट हो जाए, मतलब जो कैरेक्टर हम देख रहे हैं उसके ये फादर भी हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपको आसपास का एनवायरनमेंट भी दिख रहा होगा कुछ पुराना पुराना सा। और यहाँ पर SRK अपनी वॉइस ओवर में कुछ ऐसा भी कहते हैं कि बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर। और जेल में हमको SRK का वही बूढ़ा लुक दोबारा बताया जाता है जो कि हमको पहले भी बताया जा चुका है। भाई इस जेल का बहुत बड़ा कनेक्शन होने वाला है SRK के सारे कैरेक्टर से, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों SRK के हमको तीनों अवतार यहाँ पर बताए जा चुके हैं, भले वो पुलिस वाला क्यों ना हो, ये बूढ़ा कैरेक्टर क्यों ना हो और वो टकला कैरेक्टर क्यों ना हो। अब चलिए दोस्तों इस पूरी स्टोरी को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं। एक पहाड़ी जगह होती है जहाँ पर कि सारे लोग अपनी जिंदगी बहुत अच्छे तरीके से गुजार रहे होते हैं, लेकिन एक दिन हो जाता है दोस्तों उनके ऊपर अटैक और यहाँ पर सारे शहर के लोग मारे जाते हैं। साथ ही में जिन 6 लड़कियों के ऊपर भी जुल्म होता है वो शायद इन्हीं सिटीज में से बिलोंग करती है। और इन सब इवेंट्स में Vijay Sethupathi का कैरेक्टर इतना हो सकता है कि उन्होंने गन सप्लाई की हो या फिर हो सकता है कि उसी जगह पर अपनी पर्सनल दहशत मचाई हो, लेकिन किन्हीं कारणों के चलते हुए Vijay Sethupathi उस समय उस जगह से छूट गए हो या फिर पुलिस की निगरानी से भी बच गए हों। और SRK ने मिलकर अब ये प्लान किया हुआ है कि अब वो सारे लोगों से बदला लेने वाले हैं। ये सिर्फ और सिर्फ फैन थ्योरीज हैं। बाकी दोस्तों आपकी क्या स्टोरीज है नीचे जाके कमेंट में बताइए।
बाकी दोस्तों सलार के वीडियो में मैंने यहाँ पर 13 डिटेल्स फाइंड आउट की हैं, उस वीडियो देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। और फरमानी सलार है इस चीज़ को मैंने एक वीडियो में प्रूव ऑलरेडी कर दिया है, उस वीडियो को देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। बाकी दोस्तों मुलाकात होगी आपसे अगले ही एक ऐसे धांसू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।